जय हिंद। तो फ्रेंड्स, पिछले वीडियो में हम लोगों ने डिस्कस किया था कायिक प्रजनन के जो प्रकार थे, प्राकृतिक कायिक प्रजनन और मान कृत्रिम कायिक प्रजनन, जिसको हम लोगों ने मानव निर्मित कायिक प्रजनन भी बोला था। तो फ्रेंड्स, लैंगिक जनन, alengik janan ये सब हम लोग देख लिए थे ना फ्रेंड्स। उसके बाद हम लोगों ने बोला, चर्चा किया था जीवन काल पे। तो मैंने कहा था कि आप लोग जीवन काल एक बार पढ़ के आओ। तो फ्रेंड्स आई होप कि आप लोग पढ़ के आए होंगे, नहीं भी पढ़ के आए होंगे तो फ्रेंड्स आप यहाँ पे वीडियो को ध्यान से देखिए, काफ़ी अच्छे से समझ में आएगा। तो यहाँ पे हम लोग चलते हैं। तो फ्रेंड्स जीवन काल, सबसे पहले जीवन काल के बारे में हम लोग थोड़ा सा आ, सोचते हैं, डिस्कस करते हैं कि जीवन काल आखिर होता क्या है। जीवन काल का मतलब क्या होता है फ्रेंड्स? समय होता है। जीवन जो भी व्यक्ति या कुछ भी हो फ्रेंड्स, कुछ भी एवरीथिंग, जो भी इस पृथ्वी पर जन्म लिया है फ्रेंड्स, उसको एक ना एक दिन मृत्यु के गोद में सोना है, मरना ही है, निश्चित है ये। तो फ्रेंड्स जीवन काल हम लोग कहेंगे किसे? अर्थात हम लोग इस तरह से कह सकते हैं कि जन्म से लेकर के उसके प्राकृतिक मृत्यु तक के काल को ही हम लोग क्या कहेंगे फ्रेंड्स? जीवन काल कहेंगे। या यहाँ पे मैंने लिखा है कि जन्म से लेके मृत्यु तक के समय को क्या कहेंगे? जीवन काल कहेंगे। ओके फ्रेंड्स, तो आप लोग ध्यान से वीडियो को देखें, काफ़ी अच्छे से समझ में आ जाएगा फ्रेंड्स। तो क्या हो जाएगा इसका डेफिनेशन, अर्थात जन्म से लेकर के प्राकृतिक मृत्यु तक के काल को ही हम लोग क्या कहते हैं? जीवन काल कहते हैं। अब यहाँ पे लैंगिक प्रजनन करने वाले जीवों में जो जीवन काल होते हैं उसको तीन भाग में बांटा गया। कितने भाग में बांटा गया फ्रेंड्स? तीन भाग में बांटा गया, जैसा कि आप लोग यहाँ स्क्रीन पे देख रहे हैं। पहला क्या है? बाल्यावस्था या किशोरावस्था, दूसरा है प्रजनन अवस्था और तीसरा है वृद्धावस्था, जिसको हम लोग जीर्णता अवस्था भी कहते हैं। ओके फ्रेंड्स, तो पहला हम लोग देख लेते हैं किशोरावस्था। यानी कि क्या होता है कि जब जीवन की जो सब, ये जो है जीवन की सबसे छोटी अवस्था है फ्रेंड्स, इस अवस्था में प्रजनन अंग जो है होता है वो अल्प रूप से विकसित होता है तथा इसी अवस्था में जो है जीवों के जो शरीर होते हैं उनमें वृद्धि और विकास होता है, और इसको क्या कहा जाता है? जीवन का ये प्रथम अवस्था है फ्रेंड्स। ओके, फिर चलते हैं हम लोग अपने दूसरे पॉइंट पे। दूसरा क्या है? प्रजनन अवस्था। दूसरा क्या है फ्रेंड्स? प्रजनन अवस्था। तो यह जीवन की जो सबसे बड़ी अवस्था है, इसको सबसे बड़ी अवस्था क्यों कहा गया है फ्रेंड्स? क्योंकि इस अवस्था में क्या होता है, प्रजनन अंग जो होता है इसी अवस्था में पूर्ण होता है। प्रजनन अंग इस अवस्था में क्या होता है, पूर्ण रूप से विकसित हो जाता है और जीवन प्रजनन के लायक हो जाता है। जीवन नहीं, सॉरी फ्रेंड्स, जीव प्रजनन के लायक हो जाता है और यह जीवन की जो है मध्य अवस्था है। अब यहाँ पे फ्रेंड्स प्रजनन काल के आधार पर जो है पौधों को जो है दो भागों में बांटा गया। पौधों को कितने भागों में बांटा गया? दो भागों में बांटा गया। पहला तो है मोनोकार्पिक प्लांट, दूसरा है पॉलीकार्पिक प्लांट। तो अब मोनोकार्पिक और पॉलीकार्पिक क्या होगा फ्रेंड्स, इसको हम लोग देख लेते हैं। मोनोकार्पिक प्लांट का मतलब क्या होता है फ्रेंड्स कि इसके अंतर्गत जितने भी जी, जीव नहीं फ्रेंड्स, जितने भी पेड़ पौधे आते हैं, क्योंकि हम लोग यहाँ पे के, किसके बारे में, मोनोकार्पिक प्लांट के बारे में पढ़ रहे हैं। ओके फ्रेंड्स, तो ये इसके अंतर्गत जो है जो भी पौधे आते हैं, मतलब जितने भी पौधे को रखा गया है वो सभी पौधे क्या होते हैं, एक वर्षीय होते हैं। अर्थात कहने का मतलब क्या, वो जो है जीवन में एक ही बार प्रजनन अवस्था से गुजरते हैं। कितनी बार? एक बार प्रजनन अवस्था से गुजरते हैं और उसी को क्या कहा जाता है, मोनोकार्पिक प्लांट कहा जाता है। अर्थात हम लोग डेफिनेशन में कह सकते हैं कि वैसा जीव, सॉरी फ्रेंड्स मैं यहाँ पे फिर से जीव बोल दिया हूँ, तो वैसा पौधा जिसके जीवन में एक ही बार क्या हो, प्रजनन अवस्था गुजरता हो, उसे हम लोग क्या कहेंगे, मोनोकार्पिक प्लांट कहेंगे। जैसे कि क्या हो गया फ्रेंड्स, धान को देख लेते हैं हम लोग, धान हो गया, मक्का हो गया, गेहूं हो गया, तिलहन दलहन इत्यादि। लेकिन कुछ बहुवर्षीय पौधे भी होते हैं, जैसे कि बांस हो गया फ्रेंड्स, बांस हो गया, नीला कुरंजी हो गया, ये सब क्या होते हैं, जीवन काल में जो है एक ही बार प्रजनन अवस्था से गुजरता है और उसके बाद मृत्यु हो जाती है इसकी। सामान्यतः बांस जो है वो 48 से लेकर के 100 साल के बीच में एक बार पुष्प उत्पन्न करता है तथा नीला कुरंजी जो होता है 12 वर्ष में एक बार पुष्प उत्पन्न करता है। फ्रेंड्स यहाँ से ऑब्जेक्टिव, ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन बनता है, वस्तुनिष्ठ प्रश्न। तो फ्रेंड्स आप लोग इस वीडियो को ध्यान से देखो ताकि एक भी पॉइंट आप मिस ना करो। फिर हमारा क्या है friends, polycarpic plant. Okay, polycarpic plant का मतलब क्या हुआ, इसके अंतर्गत जितने भी पौधे को रखे जाएंगे जिनका जीवन काल में क्या होगा, कई बार प्रजनन अवस्था गुजरेगा। कितने बार? कई बार, एक से अधिक बार प्रजनन अवस्था गुजरेगा, तो वैसे पौधे को हम लोग क्या कहेंगे, पॉलीकार्पिक प्लांट कहेंगे। ओके फ्रेंड्स, तो यहाँ पे मैंने लिखा भी है कि एक बार या एक से अधिक, अर्थात एक वर्ष के अंतराल में प्रजनन अवस्था गुजरता है, उसे क्या कहते हैं, पॉलीकार्पिक प्लांट कहते हैं। जैसे कि अमरूद हो गया फ्रेंड्स, लीची हो गया, पपीता हो गया, इस सब में क्या होता है, प्रत्येक साल प्रजनन अवस्था गुजरता है। जबकि आम जो है, आम, कटहल इत्यादि में जो है एक वर्ष में एक बार या एक वर्ष के अंतराल में प्रजनन अवस्था गुजरता है फ्रेंड्स। ओके, फिर हम लोग देखते हैं इसी में कहता है कि जंतुओं में प्रजनन काल अलग अलग प्रकार के होते हैं। जंतुओं में जो होता है प्रजनन काल वो फ्रेंड्स बिल्कुल अलग अलग होता है। जैसे कि मेढक और मछली का जो प्रजनन काल होता है वो वर्षा ऋतु होता है, यानी वो जो प्रजनन की अवस्था से गुजरता है, प्रजनन की क्रिया करता है, वो वर्षा ऋतु में करता है। ओके फ्रेंड्स, तथा वहीं पे पक्षी तथा रेंग कर चलने वाले जीव, क्या रेंग कर चलने वाले जीव जंतु का प्रजनन काल जो होता है अलग अलग होता है। जैसे कोयल का प्रजनन काल के का क्या है फ्रेंड्स, वसंत ऋतु है। फ्रेंड्स यहाँ से ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन बनता है, आप लोग इसको ध्यान से देखें। वहीं क्या है, मनुष्य, बंदर और गोरिल्ला में मेंस्ट्रुअल साइकिल, यानी मेंस्ट्रुअल साइकिल जो होता है जिसको हम लोग मासिक चक्र कहते हैं, शॉर्ट में इसको एमसी भी बोला जाता है फ्रेंड्स, जिसके कारण इसमें क्या होता है, प्रत्येक महीना एमसी के कारण जैसे होता है मनुष्य, बंदर, गोरिल्ला इत्यादि में प्रत्येक महीना जो होता है प्रजनन अवस्था गुजरता है, जबकि अन्य स्तनधारी जीव में क्या होता है कि मध्य चक्र होता है। क्या होता है फ्रेंड्स? मध्य चक्र होता है, जिसके कारण वो क्या होता है, एक वर्ष में एक बार या कई वर्ष के अंतराल में प्रजनन अवस्था से गुजरता है। ओके फ्रेंड्स, जैसे में क्या हो गया हमारा, जैसे में हो गया बिल्ली हो गया, खरगोश हो गया, कुत्ता हो गया, बकरी हो गया, गाय भैंस इत्यादि बहुत ऐसे हैं, जिसके कारण क्या होता है एस्ट्रोजन, यहाँ पे फ्रेंड्स एस्ट्रोजन लिखा है तो आप लोग नोट्स बनाने में यहाँ पे सही कर लेना, एस्ट्रोजन यहाँ पे हार्मोन है, तो फ्रेंड्स यहाँ पे आप लोग इसको सही करके लिख लेना। और मैं बता दूं कि आप लोग स्क्रीनशॉट लेते जाओ ताकि नोट्स बनाने में प्रॉब्लम ना हो। तो क्या होता है, जिसके कारण एस्ट्रोजन हार्मोन की जो होती है मात्रा बढ़ जाती है फ्रेंड्स, जिसके कारण जंतु क्या होता है हीट पीरियड में आ जाता है तथा जीव में क्या हो जाता है मैथुन के इच्छुक हो जाते हैं। अर्थात जीव जो मैथुन का इच्छुक होता है फ्रेंड्स, मैथुन का मतलब सहवास भी बोल सकते हैं फ्रेंड्स, सहवास भी बोला जाता है। तो फ्रेंड्स ये जो होता है एस्ट्रोजन हार्मोन ज़्यादा स्ट्रोक हो जाता है फ्रेंड्स, एस्ट्रो, एस्ट्रोजन हार्मोन जो होता है ज़्यादा स्ट्रोक होने के कारण क्या हो जाता है, जंतु हीट पीरियड में आ जाता है, और जिसके कारण क्या हो जाता है जंतु जो है मैथुन के इच्छुक हो जाते हैं। ओके फ्रेंड्स, तो अब हम लोग यहाँ पे एक बार चर्चा किए थे कि मेंस्ट्रुअल साइकिल यानी एमसी मासिक चक्र। अब हम लोग उसको देख लेते हैं कि मासिक चक्र तथा मध्य चक्र में क्या अंतर होता है। मध्य चक्र हमने बताया था कि गाय भैंस मतलब ऐसे जीव में होता है जिसमें वर्ष में एक बार या कई वर्षों के अंतराल में जो है प्रजनन अवस्था गुजरता है, परंतु एमसी जो होता है प्रत्येक महीने गुजरता है। ओके फ्रेंड्स, तो मासिक चक्र तथा मध्य चक्र में हम लोग अंतर देख लेते हैं। यहाँ पे मैंने लिखा मासिक चक्र तथा मध्य चक्र में अंतर निम्नलिखित है। एक साइड लिख दिया हमने मासिक चक्र, दूसरा साइड लिख दिया मध्य चक्र। तो यहाँ पे हम लोग देख लेते हैं, पहला मासिक चक्र में यह चक्र जो होता है मनुष्य बंदर गोरिल्ला में पाया जाता है, परंतु मध्य चक्र जो है वो मनुष्य बंदर गोरिल्ला को छोड़कर सभी स्तनपायी जीवों में पाया जाता है। अर्थात स्तनपायी का मतलब क्या हो गया फ्रेंड्स, बकरी हो गया, कुत्ता हो गया, बिल्ली हो गया, गाय हो गया, भैंस हो गया इत्यादि बहुत सारे हैं फ्रेंड्स जिनमें क्या होता है मध्य चक्र पाया जाता है। फिर हम दूसरा है कि इस चक्र में प्रत्येक महीना प्रजनन काल गुजरता है, बिल्कुल सही है फ्रेंड्स, मासिक चक्र में प्रत्येक महीना प्रजनन काल गुजरता है, परंतु मध्य चक्र में जो होता है वर्ष में एक बार या कई वर्ष के अंतराल में प्रजनन काल गुजरता है। उसके बाद हमारा तीसरा है फ्रेंड्स, इस चक्र में मासिक द्रव बाहर निकलते हैं। इस चक्र में परंतु जो है मध्य चक्र में हम लोग लिखे हैं, इस चक्र में कोई भी द्रव बाहर नहीं निकलता है। ओके, फिर अगला देख लेते हैं फ्रेंड्स मासिक चक्र में कि इस चक्र की अवधि जो होती है काफ़ी लंबी होती है, परंतु वहीं पे जो मध्य चक्र की अवधि होती है वो छोटी होती है। फिर अगला पॉइंट है लिखा हमने मासिक चक्र में, इसमें जो है मैथुन की आवश्यकता होती है। किसकी आवश्यकता होती है फ्रेंड्स? मैथुन की आवश्यकता होती है, परंतु इसमें जो है मैथुन की अति आवश्यकता होती है। इसमें क्या होती है? मैथुन की अति आवश्यकता होती है। किसमें फ्रेंड्स? मध्य चक्र में मैथुन की अति आवश्यकता होती है। ओके, फिर जो है हम लोग मोनोकार्पिक प्लांट तथा पॉलीकार्पिक प्लांट में जो है अंतर, उसके बारे में डिस्कस करेंगे। और उसके बाद जो है फ्रेंड्स हम लोग जीवन काल की तीसरी अवस्था यानी वृद्धावस्था को देखेंगे। तो पहले हम लोग देख लेते हैं मोनोकार्पिक प्लांट तथा पॉलीकार्पिक प्लांट में अंतर। तो यहाँ पे निम्नलिखित अंतर है। एक साइड मैंने मोनोकार्पिक प्लांट लिख दिया, दूसरे साइड पॉलीकार्पिक प्लांट। तो हम लोग पहला पॉइंट देखते हैं मोनोकार्पिक प्लांट में। तो इसके जीवन काल में जो होता है एक ही प्रजनन अवस्था गुजरता है। ओके फ्रेंड्स, जबकि पॉलीकार्पिक प्लांट में क्या होता है, इसके जीवन काल में जो है कई बार प्रजनन अवस्था गुजरता है। फिर दूसरा है ये अधिकतर एक वर्षीय होते हैं। फिर और वहीं पे पॉलीकार्पिक प्लांट जो क्या होता है ये बहुवर्षीय होते हैं। ओके, फिर हमारा तीसरा पॉइंट क्या है कि ये एक ही बार में फूल, बीज और फल दे करके मर जाते हैं। जैसे कि हम लोगों ने देखा था कि बांस हो गया, नीला कुरंजी हो गया, इत्यादि इत्यादि। और पॉलीकार्पिक प्लांट में है फ्रेंड्स कि ये अपने जीवन काल में कई बार फूल, बीज, फल देते हैं, जैसे अमरूद हो गया, लीची हो गया इत्यादि। फिर चौथा पॉइंट है फ्रेंड्स, इसके अंतर्गत धान, गेहूं, मक्का, जौ, तिलहन और दलहन आदि पौधे को रखा गया है। और वहीं पे पॉलीकार्पिक प्लांट में क्या है कि इसके अंतर्गत आम, कटहल, लीची इत्यादि को रखा गया है। अब फ्रेंड्स अब हम लोग अगले वीडियो में जीवन काल की तीसरी अवस्था वृद्धा अवस्था के बारे में पढ़ेंगे। तो आई होप आप लोगों को ये वीडियो अच्छा लगा होगा और समझ में आया होगा। तो फ्रेंड्स यदि कोई डाउट्स रहता है मन में तो कमेंट सेक्शन अपना किस लिए है, वहाँ पे कमेंट करो, मैं उस क्वेश्चन का आंसर दूंगा, हर क्वेश्चन का आंसर दूंगा। फ्रेंड्स हमारे चैनल को लाइक करो, शेयर करो, सब्सक्राइब करो और बेल आइकन की घंटी प्रेस करके ऑल सेलेक्ट कर लो ताकि हमारा जो है एक भी वीडियो आपसे मिस ना हो। और मैं इसी तरह से बिल्कुल टॉपिक वाइज डेफिनेशन के साथ लेके आऊँगा। और मैं बता दूं कि इस चैनल पे जो है फिजिक्स का भी वीडियो लाऊंगा और क्लास टेंथ का तो जो अभी मैथ चल रहा है, फिर उसके साइंस आएंगे, साइंस में जो बायोलॉजी, फिजिक्स, केमिस्ट्री है उसका भी मैं वीडियो बना के डालूंगा फ्रेंड्स। तो आज के भी इस वीडियो में इतना ही, कल तक के लिए फिर गुड बाय।